Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं लेकर आई आप लोगों के लिए बहुत ही मज़ेदार ये क्रिस्पी सी सूजी और आलू की पूड़ियाँ, जिसे बनाना तो बहुत आसान ही है, ये बहुत बिल्कुल अलग ढंग से बनता है। ये बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। इसे एक बार मेरे तरीके से बनाएंगे ना तो आप बार बार इस तरीके से बनाकर खाएंगे। और इसके साथ ही मैंने बनाया भंडारे वाले आलू बिना लहसुन प्याज के, जो पूड़ी के साथ बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो चलिए इस मज़ेदार सी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे लिया है एक कप बारीक वाली सूजी। कोई भी सूजी हो आप उसे ले सकते हैं। अगर मोटी सूजी हो तो उसे मिक्सर में डालकर आप उसे फाइन बना सकते हैं। साथ ही हमने यहाँ पे लिया है एक कप गर्म पानी और इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हमें सूजी को अच्छी तरह से फेंटना है। हमने एक साथ पानी नहीं डाला है, थोड़ा-थोड़ा डालकर ही इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। और बाकी बचे पानी को भी हमने इसमें डाल दिया है। पूरा एक कप पानी लग गया है और इसे अच्छे से फेंट देते हैं। और मिक्स करने के बाद हमें इसे ढक कर रख देना है पाँच मिनट के लिए, जिससे कि अच्छे से रेस्ट हो और ये अच्छे से फूल सके। यहाँ पे हमने दो आलूओं को उबाल कर ठंडा कर लिया है। अब इसे क्या करना है, बारीक वाले ग्रेटर से लेकर अच्छी तरह से ग्रेट कर लेना है। सारे आलूओं को अच्छे से ग्रेट करके लेने से क्या होगा, पूड़ियाँ हमारी बेलते वक्त फटेंगी नहीं और ये काफ़ी खस्ता और काफ़ी क्रिस्पी हमारी ये पूड़ी बनकर तैयार होगी। तो चलिए आलू को ग्रेट कर लिया। अब इसमें डालते हैं स्वाद अनुसार नमक, एक चम्मच हमने यहाँ पर डाला है चिली फ्लेक, आधी चम्मच हमने डाला है जीरा, आधी चम्मच हमने डाला है कसूरी मेथी, एक चम्मच हमने यहाँ पे लिया है अजवाइन, जिसे अपने हाथों से अच्छे से क्रश करके डालने से इसका फ्लेवर अच्छा से आता है। यहाँ पे हमने डाला है थोड़ी सी हल्दी, थोड़ी सी यहाँ पे हमने डाला हींग। हींग का फ्लेवर भी इस पूड़ी में बहुत अच्छा लगता है। तो अब अब इसमें डालते हैं एक टेबल स्पून यहाँ पे हमने डाला है रिफाइन ऑयल। सबको डालकर अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं। और साथ ही हमने जो जो सूजी को अच्छे से मिक्स करके रखा था, सारे सूजी को ले लेते हैं और इसे भी आलू के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं। दोनों को अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अब इसमें डालते हैं कुछ हरे धनिया, जिसे हम बारीक काट के रखे और इसे भी डालकर अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब हमें क्या करना है, इसकी बाइंडिंग बनाने के लिए हमें इसमें डालना है आटा। तो हमने यहाँ पे लिया है एक कप आटा और इसे अच्छे से थोड़ा-थोड़ा डालकर हम इसका एक सख्त डो तैयार कर लेंगे। आपका ये पूड़ी इतना लाजवाब, इतना स्वादिष्ट बनता है ना कि जैसे कि लगता है कि कोई भटूरा ही खा रहे हैं और काफ़ी स्वादिष्ट, बिल्कुल अलग हटके ये पूड़ियाँ बनती है। बहुत जल्दी बन भी जाती है और काफ़ी स्वादिष्ट लगती है। तो लीजिए आटा हमारा तैयार हो गया है। अब इसके ऊपर थोड़ा सा तेल डाल देते हैं और इसे ढक देते हैं। ढककर थोड़ी देर रेस्ट होने देते हैं। तब तक चलिए इसके साथ खाने वाली आलू की सब्ज़ी बना लेते हैं। तो भंडारे वाले आलू बनाने के लिए हमने यहाँ पे लिया है एक कढ़ाई, उसमें डाला है दो बड़े चम्मच सरसों का तेल। तेल के गर्म होते हमने डाला हींग, एक छोटी चम्मच डाला पाँच फोरन और एक चम्मच हमने डाला कसूरी मेथी। कसूरी मेथी से इसका स्वाद बहुत ही अच्छा हो जाता है। साथ ही हमने डाला अदरक और हरी मिर्ची कुटी हुई।
इसे अच्छे से तेल में भून लेते हैं और जब ये अच्छे से भुन जाएगा तब इसमें डालेंगे सूखा मसाला। तो हमने डाला एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच मिर्ची पाउडर और इसे डालकर अच्छी तरह से मसाले के साथ अच्छे से भून लेते हैं। यहाँ पे फ्लेम को हमें लो रखना है, लो फ्लेम पे ही ऐसे से एक दो मिनट के लिए भून लेते हैं। तो मसाला हमारा भुन चुका है। अब इसमें डालते हैं दो टमाटर जिसे हमने मिक्सर में डालकर पेस्ट बना लिया था और इसे भी डालकर अच्छे से भूनते हैं। और इसके साथ इसमें डालते हैं दो से तीन हरी मिर्ची भी इसे चीरा लगाकर स्वाद अनुसार नमक डालकर अच्छे से मिक्स करते हैं और इसे ढक देते हैं और ढक कर इसे लो फ्लेम पे कुछ देर मसाले को अच्छे से भूनने देते हैं। तो लीजिए दो तीन मिनट हो गए, मसाला काफ़ी अच्छी तरह से भुन चुका है। हमने इसे लो फ्लेम पे अच्छी तरह से भून लिया है और ये देखिए कितनी अच्छी तरह से भून चुका है। तो अब हमें क्या करना है, इसमें हमने डालना है थोड़ी सी चीनी। चीनी डालने से क्या होता है, इस सब्जी का बहुत ही अच्छा फ्लेवर होता है। तो इसे भी डालकर अच्छे से मिक्स कर देते हैं और इसके साथ ही हमने आलूओं को उबाल के रखा है और अपने हाथों से हल्का दबाते हुए इसे रफली टुकड़ा कर लिया है मोटे-मोटे टुकड़ों में। इसे ऐसे ही तोड़कर डालेंगे तो आपका यह सब्जी बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा। हमें यहाँ पे क्या करना है, लो फ्लेम पे आलूओं को अच्छी तरह से इसमें मसाले के साथ भूनना है। तो एक से दो मिनट के लिए हमने आलूओं को अच्छी तरह से भूनकर तैयार कर दिया है। अगर आप चाहें तो ये सूखी सब्जी बिल्कुल बनकर तैयार हो गई है, पर हमें बनानी है यहाँ पे ग्रेवी। तो ग्रेवी के लिए हमने यहाँ पे दो कप पानी डाला है और इसे डालकर अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं और इसे ढक देते हैं। पाँच मिनट के लिए इसे लो फ्लेम पे पकने देते हैं। तो लीजिए पाँच मिनट हो गए हैं, हमारी सब्जी बनकर तैयार हो गई है। ये बहुत ही फटाफट हमारी एक भंडारे वाली आलू बनकर तैयार हो जाती है और इसमें कोई लहसुन प्याज ज़्यादा मसाला की बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो लास्ट में हमने डाला गरम मसाला, थोड़ी सी काला नमक और हरे धनिया डालकर इसे अच्छे से करते हैं मिक्स और फ्लेम को करते हैं ऑफ। तो लीजिए हमारी भंडारे वाली आलू बिना लहसुन प्याज की ये बनकर तैयार हो गई है। ये सब्जी आप इसे राइस के साथ खाएँ या पूड़ी के साथ, ये बहुत ही मज़ेदार लगती है। आप जिसके साथ भी इस सब्जी को खाएंगे ये बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। तो सब्जियों को करते हैं साइड और देखते हैं हमारे यहाँ डो का क्या हाल है। तो डो भी काफ़ी नरम मुलायम हो चुकी है। बस इसकी छोटी-छोटी लोइयाँ बना लेते हैं और फटाफट इसकी पूड़ियाँ बेल लेते हैं। तब तक हमने तेल भी गर्म होने के लिए बिठा दिया है और इसका पूड़ी अच्छे से बेल कर तैयार कर लेते हैं। इसे आप इसमें थोड़ा सा तेल लगा लें या फिर सूखा आटा डालकर इसे बेलें। थोड़ी सी ये चिपचिपी होती है, इसलिए हल्का आटा डालकर इसे अच्छे से फटाफट बेल लें। तो हमने थोड़ा सा सूखा आटा लपेट कर देखिए इसे अच्छे से बेल कर तैयार कर लिया है। तो लीजिए पहली पूड़ी बेल कर तैयार हो गई है और बाकी पूड़ियों को भी हमें बेल कर तैयार कर लेना है। तो चलिए इसे रखते साइड में और दूसरी पूड़ी बेल लेते हैं और इसे भी बेल कर अच्छे से तैयार कर लेते हैं। दो चार पूड़ी बेल कर रख लेते हैं, फिर इसे तलने के लिए जाएंगे जिससे कि हमें बड़ी आसानी हो। तो लीजिए, हमने यहाँ पे कुछ पूड़ियाँ बेल ली है, तेल भी गर्म हो गया है और पहली पूड़ी इसमें डालकर फटाफट दबाते हुए देखिए कितनी आसानी से ये भटूरे की तरह फूल कर तैयार हो जाती है। बहुत ही लाजवाब, बहुत ही खस्ता, बहुत ही क्रिस्पी, इतनी स्वादिष्ट ये पूड़ी होती है कि पूछिए मत। एक बार आप अगर बना लेंगे तो हफ्ते में एक दिन ज़रूर इसे बनाकर खाएंगे। इसे आप सफ़र में ले जाएं या फिर घर में या किसी फेस्टिवल में कभी भी इसे बनाकर खा सकते हैं। और इसके साथ अगर आपको सब्ज़ी नहीं भी बनानी हो तो आप किसी भी रायता, चटनी, किसी के साथ भी इसे, इस पूड़ी को एंजॉय कर सकते हैं। तो बहुत ही लाजवाब, बहुत ही स्वादिष्ट हमारी पूड़ियाँ खस्ता क्रिस्पी बनकर तैयार हो गई है, बिल्कुल भटूरे जैसी। तो आप भी इसे बनाएं और खाएं और कमेंट कर कर ज़रूर बताएं कि आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी। तो चलिए पूड़ियाँ बनकर तैयार हो गई है, चलिए इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। गर्मा गर्म खस्ता क्रिस्पी हमारी लाजवाब सी सूजी और आलू की पूड़ी बनकर तैयार हो गई है और साथ में हमारे ये भंडारे वाले आलू, इसके क्या कहने, ये पूड़ी के साथ बहुत ही लाजवाब, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है और ये फटाफट बनकर तैयार भी हो जाती है। कोई भी मेहमान आए या किसी फेस्टिवल में आप इसे बनाएं, बहुत ही आसानी से बन जाती है और ये बहुत ही स्वादिष्ट होती है। हर किसी को ये पूड़ियाँ और ये सब्ज़ी बहुत पसंद आती है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई होगी तो प्लीज़ इसे लाइक करना और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। तो देखिए, मैं एक पूड़ी को दिखाती हूँ कितनी क्रिस्पी बनी है और देखने में बहुत जितनी खूबसूरत लग रही है, खाने में उससे कई गुना ज़्यादा स्वादिष्ट है। देखिए, मैं इसे तोड़कर दिखाती हूँ, अंदर से जैसे लगता है कि मैंने इसमें कुछ स्टफिंग किया है। ये बहुत ही स्वादिष्ट, बहुत ही क्रिस्पी और साथ में ये सब्जी बहुत ही स्वादिष्ट है। आप एक बार इस तरीके से हमारी सूजी आलू की पूड़ी और ये आलू की ग्रेवी बनाकर देखें, हमें पूरी यकीन है आपको बहुत पसंद आने वाली है। तो फ्रेंड्स, फिर से मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।